हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 6.5 का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। Find the local maximum and local minima if any of the following function. Find also the local maximum and local minimum values as the case may be. यहाँ पे क्या कहा है उसने कि local maximum local minima find out करना है, वैल्यू फाइंड आउट करनी है अगर किसी फंक्शन की एग्जिस्ट करती है तो। ठीक है, हमें पॉइंट भी फाइंड आउट करना है और वैल्यू भी फाइंड आउट करनी है। तो दोनों वैल्यूज को हम पॉइंट और वैल्यूज को कैसे फाइंड आउट करेंगे, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट ऑर्डर टेस्ट या सेकंड ऑर्डर टेस्ट यूज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखो हमारा फंक्शन क्या दे रखा है, f x equal to x square, ये है हमारे पास। अब इसका क्या करेंगे हम, फर्स्ट डेरिवेटिव देखेंगे। यहाँ पे f dash x is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक्स स्क्वायर का टू एक्स। फिर हम क्या करते हैं, एफ डैश एक्स को जीरो के इक्वल पुट करते हैं, मतलब two x equal to zero और एक्स की वैल्यू क्या आ गई, जीरो। ठीक है, अब हमें इस पॉइंट के ऊपर वैल्यू देखनी है हमें, तो वैल्यू कैसे निकलेगी, इसको फंक्शन के अंदर पुट कर दो। तो f of x is equal to क्या हो जाएगा हमारा, जीरो का स्क्वायर, मतलब क्या आ गया, जीरो। अब यहां पे मेन बात देखो क्या है, अगर हमारे पास एक सिंगल वैल्यू आती है तो हम सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट का तो यूज नहीं करते, हमें क्या निकालना होता है, डबल डेरिवेटिव टेस्ट। तो हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, f double dash x. F double dash x जैसे ही करेंगे हम, टू एक्स का डेरिवेटिव क्या हो गया, टू। तो हमारे पास ये जो हमने सॉल्यूशन निकाला ये हमारा एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि यहाँ पे सिंगल वैल्यू थी, इसलिए मैंने जानबूझ के करके दिखाया, आपको पता लग जाए। जब सिंगल वैल्यू हो तो हम डबल डेरिवेटिव टेस्ट पे ही जाएंगे। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोई भी वैल्यू हो, सिंगल हो, टू वैल्यू आए, थ्री वैल्यू आए, हमेशा डबल डेरिवेटिव टेस्ट से क्वेश्चन करना सीख जाओ, तभी आप सिंप्लीफाई कर पाओगे इजिली, कंफ्यूजन कहीं भी नहीं होगी। एफ डबल डैश एक्स देखो क्या आ गया हमारा, पॉजिटिव। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, f double dash x is positive. तो हमारे पास एक्स इक्वल टू जो जीरो था ये क्या आ गया हमारा, मिनिमम पॉइंट। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, minimum point, minimum point x equal to zero, और मिनिमम वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, मिनिमम वैल्यू। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, x इक्वल टू जीरो को फंक्शन के अंदर पुट करना पड़ेगा, जीरो का स्क्वायर करेंगे जीरो, तो यहां पे भी क्या आ जाएगी हमारी y इक्वल टू जीरो, क्योंकि इसको एफ एक्स को हम y मानते हैं। तो मिनिमम वैल्यू हमारी क्या आ गई, जीरो, और मैक्सी मिनिमम पॉइंट क्या आ गया हमारा, वो भी जीरो आ गया ना समझ में। सेकंड पार्ट से और चीजें क्लियर हो जाएंगी, देखो ध्यान से। सेकंड पार्ट में हमें फंक्शन क्या दे रखा है, g x equal to x cube minus three x. पहले हम इसको सिंगल डेरिवेटिव करेंगे, g dash x equal to क्या आ गया, three x square minus three. अब इसको इक्वल टू किसके पूरे करेंगे हम, g dash x equal to zero, तो यहाँ पे three x square minus three equal to क्या आ गया हमारे पास, जीरो। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री कॉमन, अंदर क्या आ गया, x square minus one equal to zero.
तो x square minus one equal to zero करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई हमारे पास, x square equal to one और x equal to plus minus one. X की वैल्यू दो वैल्यू आ गई हमारे पास, प्लस वन भी और माइनस वन भी। अब हमें क्या करना है, टू वैल्यूज हैं तो सिंगल डेरिवेटिव टेस्ट भी कर सकते हैं, बट मैं आपको प्रेफर यही कर रहा हूं कि हमेशा डबल डेरिवेटिव टेस्ट को ही प्रेफर करो। जी डबल डैश एक्स निकाल लो बच्चों, जी डबल डैश एक्स निकाला, यहाँ पे थ्री टू जा सिक्स एक्स हो गया, थ्री का हो गया जीरो। अब यहाँ पे at x equal to one और माइनस वन पुट करेंगे तो जी डबल डैश एक्स क्या हो जाएगा, जब वन पुट किया तो हमारा सिक्स आ गया, मतलब पॉजिटिव, और जब एट एक्स इक्वल टू हमारा माइनस वन पुट किया तो जी डबल डैश एक्स क्या आ गया मेरा, माइनस का सिक्स, मतलब नेगेटिव आ गया। तो ये क्या हो गया हमारा मिनिमम पॉइंट जिसपे पॉजिटिव वैल्यू आई है, और माइनस वन क्या हो गया हमारा मैक्सिमम पॉइंट, मैक्सिमम पॉइंट। ये बात क्लियर हो गई। अब हमें मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है तो उसको क्या करना पड़ेगा, माइनस वन और प्लस वन को हमें क्या करना पड़ेगा, फंक्शन के अंदर पुट करना पड़ेगा। तो यहां पे देखो मैक्सिमम वैल्यू, मैक्सिमम वैल्यू किस पे एग्जिस्ट करेगी, मैक्सिमम पॉइंट पे। मैक्सिमम पॉइंट क्या है, माइनस वन, यहां पे पुट कर लो। तो g x equal to minus one का क्यूब और माइनस में थ्री इंटू माइनस वन, ये क्या हो गया प्लस का थ्री माइनस वन, तो यहां पे क्या आ गया हमारे पास टू आ गया। अब यहां पे मिनिमम वैल्यू निकालेंगे तो मिनिमम पॉइंट पे होगी मिनिमम वैल्यू, तो g x equal to minimum point देखो कौन सा है हमारा वन पे, तो वन का cube minus three multiply one, तो ये माइनस थ्री प्लस वन करेंगे तो माइनस का टू आ गया। तो यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास टू आ गई, मिनिमम वैल्यू आ गई माइनस टू। मैक्सिमम पॉइंट क्या आया था हमारा माइनस वन और मिनिमम पॉइंट क्या आ गया वन आ गया। समझ में आ गया किस तरीके से क्वेश्चन करने हैं, क्लियर है ना। नेक्स्ट देखते हैं third, h x equal to क्या दे रखा है, sine x plus cos x. इसको नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। थर्ड हमें क्या दे रखा है, h x equal to sine x plus cos x, और जो एक्स की वैल्यू है वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में लाई करेगी, ये हमें दे रखा है। तो सबसे पहले हम फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव करेंगे इसका, फर्स्ट डेरिवेटिव। तो एच, एच डैश एक्स किसके इक्वल आ गया, साइन एक्स का कोस एक्स, और कोस एक्स का क्या हो जाएगा माइनस का साइन एक्स। फिर इसको किसके इक्वल पुट करते हैं हम, h dash x equal to zero put करेंगे। इसका मतलब cos x minus sine x equal to किसके हो गया जीरो के, और कोस एक्स इक्वल टू क्या आ गया साइन एक्स के। आ गया या नहीं आ गया। अब या तो ये देख लो कि एक्स की किस वैल्यू पे हमारा ये दोनों की वैल्यू सेम होती है, पाई बाय फोर पे होती है, या फिर क्या करो इस कोस एक्स को इस तरफ ले जाओ, यहाँ पे वन इक्वल टू क्या आ गया sine x by cos x, मतलब टेन एक्स इक्वल टू किसके आ गया मेरा वन के, और वन को क्या लिख सकता हूं टेन पाई बाय फोर।
टेन से टेन कट गया, एक्स इक्वल टू क्या आ गया, पाई बाय फोर। अब ध्यान से देखो एक्स की वैल्यू पाई बाय फोर आई है, मतलब जीरो और पाई बाय टू के बीच में लाई कर रही है, मतलब ठीक आ गई हमारी एक्स की वैल्यू। अब हमें इस एक्स की वैल्यू पे हमने देखना है कि हमारा फंक्शन जो है मिनिमम है या मैक्सिमम है, मतलब ये पॉइंट जो है हमारा मैक्सिमम पॉइंट है या मिनिमम। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, डबल डेरिवेटिव टेस्ट। तो एच डबल डैश एक्स कर लेते हैं यहाँ पे। एच डबल डैश एक्स क्या आ गया, कोस एक्स का माइनस साइन एक्स, और माइनस साइन एक्स का यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन एक्स का कोस एक्स। हो गया या नहीं हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसको हम कैसे लिख सकते हैं, S double dash x equal to minus common ले लो, अंदर क्या आ गया, sine x plus cos x. अब यहां पे एक्स की वैल्यू पाई बाय फोर पुट करो बच्चों, तो h double dash x equal to minus बाहर साइन पाई बाय फोर प्लस में cos pi by four. Sine pi by four और कोस पाई बाय फोर की वैल्यू पता है आपको क्या होती है, वन बाय रूट टू। तो एच डबल डैश एक्स किसके इक्वल आ गया हमारा, minus one by root two plus में वन बाय रूट टू। मतलब हमारे पास जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी, नेगेटिव वैल्यू आएगी। और क्या आ गई यहाँ पे, वो सोल्व आउट करने की जरूरत भी नहीं है, हमें बस ये देखना है कि नेगेटिव वैल्यू आएगी, क्योंकि ये पॉजिटिव बाहर नेगेटिव है तो नेगेटिव आ गया। अब देखो डबल डेरिवेटिव टेस्ट अगर नेगेटिव आया है तो हमारे पास ये क्या आ गया हमारा मैक्सिमम पॉइंट। तो मैक्सिमम पॉइंट क्या आ गया, maximum point x equal to pi by four. अब इससे हमारा क्या निकलेगा, मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी, मतलब लोकल मैक्सिमा निकलेगा। तो मैक्सिमा निकालने के लिए, मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको फंक्शन के अंदर पुट करना पड़ेगा। तो हमारे पास एच एक्स इक्वल टू क्या हो गया, sine pi by four plus cos pi by four. Value देख लो इसकी भी, one by root two plus one by root two, तो किसके इक्वल होगी ये, टू बाय रूट टू, और रूट टू से इसको कट करेंगे तो क्या आ गया, रूट टू। तो हमारे पास मैक्सिमम वैल्यू जो आ गई, मैक्सिमम वैल्यू वो क्या आ गई, अंडर रूट टू। पॉइंट तो हमारा सॉल्यूशन से आ गया यहाँ पे, एफ डबल डैश एक्स को या एफ डैश एक्स को हमने जीरो के इक्वल पुट किया, उससे तो पॉइंट मिलेगा हमारा। उस पॉइंट को हमें ये चेक करना होता है कि वो मैक्सिमम है या मिनिमम है, उसके लिए हमें उसको डबल डेरिवेटिव टेस्ट में पुट करेंगे। नेगेटिव आ गया तो ये मैक्सिमम पॉइंट है, पॉजिटिव आ गया तो मिनिमम पॉइंट है। वैल्यू निकालने के लिए हमें उसको फंक्शन में पुट कर देना, बस आंसर आ गया। आ गया ना समझ में, अब तो क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट क्या दे रखा है हमें। फोर्थ पार्ट के अंदर जो हमारा फंक्शन है f x equal to sine x minus cos x, और जो एक्स की वैल्यू है वो zero less than x less than two pi दे रखी है। फिर इसका क्या करना है हमें, डेरिवेटिव, तो एफ डैश एक्स निकाल लेंगे।
साइन एक्स का हो गया कोस एक्स, कोस एक्स का माइनस साइन एक्स मतलब प्लस का साइन एक्स हो गया, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना। अब हमें इसको जीरो के इक्वल पुट करना है, तो f dash x equal to क्या करेंगे यहाँ पे जीरो, तो यहाँ पे cos x plus sine x equal to क्या हो गया मेरा जीरो के इक्वल, और कोस एक्स इक्वल टू क्या आ गया मेरा माइनस का साइन एक्स। ये बात समझ में आ गई या नहीं? ये आ गया हमारे पास। अब फिर क्या करेंगे, इसको नीचे ले जाओ, यहाँ पे वन इक्वल टू माइनस का sine x by cos x, तो बच्चों माइनस का टेन एक्स मतलब टेन एक्स इक्वल टू क्या आ गया माइनस वन के, इसको लिख सकते हैं या नहीं, माइनस वन को इस तरफ लेके। अब देखो यहाँ पे वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं, एक्स की वैल्यू, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। कुछ टीचर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट मेथड बताते हैं, बिल्कुल सिंपल मेथड बताऊंगा। Tan x equal to minus one को क्या लिख सकता हूं यहाँ पे minus tan pi by four, tan से टेन कट गया, एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपके पास माइनस पाई बाय फोर। अब ये वैल्यू तो लेंगे नहीं हम, क्योंकि एक्स की वैल्यू जीरो से टू पाई के बीच में होनी चाहिए, हमेशा पॉजिटिव आएगी। तो हमें यहां पे क्या करना पड़ेगा, एक्स की value pi minus pi by four कर दो, और दूसरी वैल्यू क्या आएगी two pi minus pi by four. तो यहां से क्या आ गई मेरे पास x equal to four pi minus pi मतलब थ्री पाई बाय फोर, और दूसरी वैल्यू फोर टू जाए eight pi minus pi seven pi by four. ये दोनों की दोनों वैल्यू हमारी जीरो और टू पाई के बीच में लाई कर रही है, ठीक है। कोई और दे रखा होता है यहाँ पे थ्री पाई फोर पाई दे रखा होता है, तो यहाँ पे three pi minus pi by four करके देख लो। अगर इनके बीच में लाई कर रही है तो यहाँ पे टू वैल्यूज आ गई मेरे पास जो इनके बीच में एग्जिस्ट कर रही हैं। अब इन दोनों वैल्यूज पे हमने देखना है कि हमारा फंक्शन जो है, ये जो पॉइंट है ये हमारे मैक्सिमम पॉइंट है या मिनिमम, उसके लिए हमें डबल डेरिवेटिव टेस्ट चाहिए। तो f double dash x equal to क्या हो जाएगा, कोस एक्स का माइनस साइन एक्स और साइन एक्स का क्या हो जाएगा प्लस का कोस एक्स। तो यहां पे एफ डबल डैश एक्स क्या आएगा हमारा, सबसे पहले हमें इन पे देखना पड़ेगा पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव आ रहा है। पहले three pi by four put करके देखते हैं, तो यहां पे माइनस का sine three pi by four, three pi by four को कैसे लिख सकता हूं मैं, pi minus pi by four करके ब्रेक करके लिख सकता हूं, ट्राइगोनोमेट्री में सीखा है। प्लस में कोस ऑफ इसको भी pi minus pi by four करके लिख सकता हूं। मैंने three pi by four put किया है यहाँ पे, तो pi minus pi by four यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई पे चेंज नहीं होगा, माइनस का साइन पाई बाय फोर हो गया ये एज इट इज। यहाँ पे pi minus pi by four ये भी नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि पाई माइनस सेकंड क्वाड्रेंट में कोस नेगेटिव होता है, तो माइनस का कोस पाई बाय फोर। जो इससे रिजल्ट आएगा वो क्या आएगा, नेगेटिव आएगा हमारा। दोनों नेगेटिव वैल्यू है तो नेगेटिव रिजल्ट ही आएगा। इसका मतलब थ्री पाई बाय फोर क्या हो गया, मैक्सिमम पॉइंट। तो यहां पे x equal to three pi by four क्या आ गया मेरा मैक्सिमम पॉइंट।
आ गया या नहीं आ गया? ऐसे ही हम सेवन पाई बाय फोर को पुट करके देखेंगे। सेवन पाई बाय फोर को अगर सोल आउट करूंगा ना मैं, तो वो हमारा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। पुट करके देखना सेवन पाई बाय फोर, उसको अगर मैं ब्रेक करना चाहूं तो वो कैसे ब्रेक होगा, two pi minus pi by four करके। क्या होगा बच्चों, two pi minus pi by four करके दिखा देता हूं। एफ डबल डैश एक्स ये है हमारा, हमने किस पे देखना है, x equal to seven pi by four पे। एफ डबल डैश एक्स क्या हो जाएगा, माइनस का साइन यहां पे सेवन पाई बाय फोर और फिर प्लस में cos seven pi by four. इसको सिंप्लीफाई कर लो, यहाँ पे f double dash x equal to क्या आ गया मेरा, माइनस का साइन, इसको क्या लिख सकता हूं मैं, two pi minus pi by four और यहां पे प्लस में cos two pi minus pi by four लिख सकता हूं यानी। अब देखो यहां पे एफ डबल डैश एक्स किसके इक्वल आ जाएगा, यहां पे ये माइनस का साइन, टू पाई को चेंज करेंगे हम, टू पाई पे चेंज नहीं होगा तो ये पाई बाय फोर, क्योंकि two pi minus pi by four यहां पे क्या हो जाएगा मेरे पास, नेगेटिव का पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव आ गया, और कोस फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है तो यहां पे क्या आ जाएगा, कोस पाई बाय फोर। दोनों पॉजिटिव है तो यहां पे क्या आ जाएगा हमारा, f double dash x equal to क्या आ गया, पॉजिटिव। तो हमारा x equal to seven pi by four क्या आ गया बच्चों, मिनिमम पॉइंट आ गया या नहीं आ गया। अब हमें इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू, वो और देखते हैं। अब यहां पे देखो x equal to three pi by four, ये क्या था, मैक्सिमम पॉइंट। अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकलेगी, मतलब एफ एक्स के अंदर इसको पुट करना पड़ेगा हमें। एफ एक्स क्या था हमारा, एफ एक्स इक्वल टू है बच्चों sine x minus cos x, तो यहां पे पुट कर लेते हैं sine three pi by four minus cos three pi by four, ये हो जाएगा। और इसको देखो क्या लिखेंगे अब, sine three pi by four, three pi by four को हम कैसे ब्रेक करेंगे, जैसे हमने पहले किया था pi minus pi by four और माइनस में cos pi minus pi by four. देखते हैं अब यहां पे क्या आ गया हमारा, pi minus pi by four second quadrant में तो साइन पाई बाय फोर रहेगा, माइनस में cos pi minus pi by four क्या हो गया बच्चों, सेकंड क्वाड्रेंट में कोस नेगेटिव होता है तो ये प्लस का कोस पाई बाय फोर, मतलब यहां पे वैल्यू वन बाय रूट टू, ये भी प्लस का one by root two. Simplify करेंगे तो टू बाय रूट टू और ये कटेगा तो हमारा कितना आ गया रूट टू, क्योंकि टू को मैं root two into root two लिख सकता हूं, एक रूट टू से कट गया तो रूट टू आ गया। अब ये क्या आ गया मेरे पास, मैक्सिमम वैल्यू आ गई, मैक्सिमम वैल्यू, क्योंकि मैक्सिमम पॉइंट पुट किया था। अब x equal to seven pi by four put कर लो, ये क्या है, मिनिमम पॉइंट, मिनिमम पॉइंट। अब ये पुट करेंगे तो एफ एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा मेरा, sine seven pi by four minus cos seven pi by four. Function में पुट करना है अब हमें, तो इसको क्या लिख सकता हूं मैं यहां पे, sine two pi minus pi by four और माइनस में cos two pi minus pi by four.
ध्यान से देखो, two pi minus pi by four, fourth quadrant में आ रहा है, साइन नेगेटिव होता है तो माइनस का साइन पाई बाय फोर हो गया। यहाँ पे माइनस कोस पॉजिटिव होता है फोर्थ क्वाड्रेंट में से, टू पाई में से कुछ सब्ट्रैक्ट करेंगे फोर्थ में आएगा, तो यहाँ पे मो माइनस का कोस पाई बाय फोर, तो ये क्या हो गया माइनस का वन बाय रूट टू, ये भी माइनस का one by root two. Simplify करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस का माइनस बाहर आ गया, अंदर क्या आ गया टू बाई रूट टू, तो इसको कट करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा माइनस का रूट टू आ जाएगा। क्या आ जाएगा माइनस का रूट टू। ये बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गई, मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू। एक सेकंड देखते हैं एक बार, ठीक है कैलकुलेशन। यहाँ पे ये क्या आ गया हमारे मिनिमम वैल्यू आ गई। समझ में आ गया होगा कैसे सोल्व आउट करना। थोड़े से लेंथी क्वेश्चन है बट ध्यान से करने हैं, कंसेप्ट समझ के करोगे इजीली क्लियर हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम हो मैं आपकी हेल्प जरूर करूंगा, आप मुझसे पूछ सकते हैं। अदर पार्ट्स करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।